हेलो यूट्यूब की फैमिली, सभी को मेरा बहुत सारा प्यार। मेरा नाम है आर्यन और कैसे हो आप सब। तो गाइस, जो लोग बिग बॉस सीजन 17 के इस सीजन को फॉलो कर रहे हैं, वैसे तो ये सीजन काफ़ी ज़्यादा बोरिंग जा रहा है, लेकिन गाइस कुछ स्ट्रॉन्ग कंटेस्टेंट जो कि इस सीजन में हैं, जैसे कि मुनव्वर फारूकी, यूके जीरो सेवन और अपना एंटरटेनिंग कैरेक्टर कंटेस्टेंट जो है चिंटू गाइस, जिसकी वजह से बिग बॉस चल रहा है, जिसकी वजह से बाहर बैठे उनके फैंस इसे फॉलो कर रहे हैं। जो लोग इन्हें फॉलो कर रहे हैं उन्हें तो सारी अपडेट्स पता ही होगी गाइस। जो लोग नहीं फॉलो कर रहे हैं उनके लिए मैं कुछ अपडेट्स लेके आया हूं। तो गाइस वीडियो में मेरे साथ एंड तक बने रहिएगा और चैनल पे आप लोग नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। जैसे कि बिग बॉस सीजन 17 को स्टार्ट हुए दो महीने बीत चुके हैं, एक से डेढ़ महीना बाकी है बिग बॉस के फिनाले को। गाइस काफी सारे वाइल्ड कार्ड कंटेस्टेंट्स की एंट्री हुई, काफी सारे कंटेस्टेंट्स बिग बॉस द्वारा बाहर भी निकाले गए। जो यादगार रहे कंटेस्टेंट्स वो थे सनी आर्या, खानजादी। गाइस ईशा के टाइम पे सबसे ज्यादा जो धमाकेदार वाइल्ड कार्ड एंट्री हुई थी समर्थ जुरैल की, जिसमें ईशा और अभिषेक कुमार के फेक रिलेशन को पूरी तरीके से एक्सपोज कर दिया गया था। गाइस वो मूवमेंट, वो ईशा का चेहरा देखने लायक था। ठीक गाइस उसी से मिलती जुलती इस बार भी एक वाइल्ड कार्ड कंटेस्टेंट्स की एंट्री हो चुकी है, जिसका नाम है आयशा खान, जिसमें बिग बॉस में रह रहे सबसे स्ट्रॉन्ग, सबसे दिमागदार कंटेस्टेंट मुनव्वर फारूकी के रिलेशनशिप को पूरी तरीके से एक्सपोज कर दिया गया है, जिसमें मुनव्वर फारूकी का चेहरा देखने लायक है। गाइस जैसा कि मुनव्वर फारूकी बताते हैं कि उनकी शादी हुई हुई है, उनके एक बच्चे भी हैं, उसके बाद भी उनकी एक करंट गर्लफ्रेंड है जिनका नाम है नाजिला। लेकिन गाइस इस वक्त बिग बॉस में मुनव्वर फारूकी पर इल्ज़ाम लगा है कि वो डबल डेट कर रहे थे आयशा खान को भी और नाजिला को भी। तो गाइस पूरी जानकारी क्या है इसे जानने के लिए वीडियो में मेरे साथ एंड तक बने रहिएगा और चैनल पे आप लोग नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए गाइज आगे बढ़ते हैं। तो गाइज बिग बॉस में जाने से एक हफ्ते पहले मुनव्वर फारूकी ने आयशा खान को प्रपोज किया था। साथ ही साथ उन्होंने ये बताया था कि जो उनकी चल रही गर्लफ्रेंड थी नाजिला, उनसे उनका ब्रेकअप हो गया है। तो गाइज आयशा खान को मुनव्वर फारूकी अच्छे लगते थे तो उन्होंने उनका ऑफर एक्सेप्ट कर लिया। मुनव्वर फारूकी के बिग बॉस में जाने के बाद उनकी एक्स गर्लफ्रेंड नाजिला, जिनकी तरफ से एक स्टोरी पोस्ट की गई जिसमें वो दोनों साथ में हंसते हुए नजर आ रहे थे, जिससे आयशा खान को काफी बुरा लगा।
आयशा खान ने सामने से नाजिला से बात कर कर पूरी बात क्लियर की, जिसमें उन्हें पता लगा कि मुनव्वर फारूकी चीट कर रहे हैं डबल डेट करके। तो गाइज इत्तेफाक की बात यह है कि बिग बॉस ने भी एक आयशा खान को मौका दिया वाइल्ड कार्ड एंट्री के जरिए बिग बॉस में आने का। और गाइज इस मौके का पूरा फायदा उठाते हुए आयशा खान ने मुनव्वर फारूकी को पूरी तरीके से एक्सपोज कर दिया। गाइज इस वक्त मुनव्वर फारूकी की सिचुएशन ये है कि वो क्या बोल रहे हैं, सच या झूठ, उन्हें खुद भी समझ नहीं आ रहा है। गाइज इस टाइम पे उनके पास रोने के अलावा कोई भी ऑप्शन बचा नहीं है। गाइज आगे की जानकारी क्या है वो तो आगे ही के एपिसोड में पता लगेगा। अब तक की जानकारी थी इतनी ही। चैनल पे आप लोग नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। वीडियो पसंद आए तो इसे ज्यादा से ज्यादा लोगों तक जरूर शेयर कीजिएगा। तो चलिए गाइज इसी के साथ वीडियो को एंड करते हैं।